ये हादसा तो याद ही होगा आपको 8 जून 2014 को 24 इंजीनिरिंग चात्र बह गए थे हिमाचल में हुए इस हादसे से पूरा देश हिल गया था अब इस मामले में हिमाचल हाई कोट में बिजली विभाग और कॉलेज को दोशी पाया है कोट में थलोट हादसे में मरने वाले 24 चात्रों के परिवार वालों के लिए 4 करोण 80 लाख रुपे का मुआफजा देने का आदेश दिया है आपको बताते कि थलोट के खारनाल के पास ब्यास नदी में 24 इंजीनिरिंग के चात्र बह गए थे पानी शांत देख ये फोटो खीचने यहां रुके लेकिन अचानक लार्जी डैम से पानी छोड़े जाने से नदी का जल्सतर बढ़ गया सभी चात्र हैदराबाद इंजीनिरिंग कॉलेज के थे वैनिक भासक डॉट कॉम की रिपोर्ट